नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन चंद आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं Technical Astra में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। चलिए बढ़ते हैं पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। मझगांव डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड यानी कि एमडीएल ने हाल ही में स्वदेशी मिडगेट सबमरीन प्रोग्राम के बारे में जानकारी दी है। कहा जा रहा है कि इसका विकास इस साल की शुरुआत में शुरू हो चुका है, जब एमडीएल ने प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट के हिस्से के रूप में मिडगेट सबमरीन के प्रोटोटाइप हल का सफलतापूर्वक प्रेशर टेस्ट किया था। और इस मिडगेट सबमरीन का नाम है MS-X02A और ये submarine cutting edge stealth based platform और मिनिमल एकॉस्टिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नेचर्स के साथ आएगी, जो कि इसकी ऑपरेशनल गोपनीयता और दक्षता को बढ़ाएगी। इसमें अत्याधुनिक sonar, GPS, inertial navigation system और कम्युनिकेशन प्रणालियां लगाई जाएंगी। आपको बता दें कि ये जो MS-X02A जैसी पनडुब्बियां होंगी, इनको जमीन और समुद्र दोनों पर समुद्री मिशनों के लिए एक पायलट, एक को पायलट और एक कॉम्बैट स्विमर टीम को उनके जरूरी उपकरणों के साथ ले जाने में सक्षम होगी। स्वदेशी मिडगेट सबमरीन प्रोग्राम में एमडीएल की प्रगति भारत की नौसेना की क्षमताओं में एक महत्वपूर्ण कदम है, जो कि पानी के नीचे के मिशनों की एक विस्तृत श्रृंखला को प्रभावी ढंग से और सुरक्षित रूप से संचालित। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय सेना अब चीन के साथ लगती एलएसी पर अपने एक्टिव सैनिकों और सर्जिकल ऑपरेशन में लगे जो स्पेशल फोर्स के जवान हैं, उनके लिए सुरक्षित यानी कि सिक्योर सैटेलाइट आधारित कम्युनिकेशन को बढ़ाने के लिए तेजी से काम कर रही है। आपको बता दें कि भारतीय सेना हल्के सूटकेस आधारित सैटकॉम सेट प्राप्त कर रही है। हाल ही में भारतीय सेना ने डिफेंस पीएसयू भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ 160 से अधिक cutting edge mobile secure satellite terminals के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। इसके साथ ही साथ इससे संबंधित कई और कॉन्ट्रैक्ट भी सेना ने किए हैं और इन कॉन्ट्रैक्ट्स में अलग-अलग प्रकार के सैटकॉम टर्मिनल शामिल है, जिसमें man portable Ku band satellite terminal, S band hand held terminal, S band man pack terminal और light vehicle based Ku band satellite communication terminal शामिल है। डीआरडीओ और बीएल के द्वारा विकसित नए सुरक्षित पोर्टेबल टर्मिनल दूर दराज और चुनौतीपूर्ण इलाकों में मिलिट्री कम्युनिकेशन सहायता प्रदान करेंगे। और यही नहीं, इसके अलावा जो सर्जिकल ऑपरेशन के लिए जो हमारी पैरा स्पेशल फोर्सेस है, उनके लिए भी ये एक बेहतर कम्युनिकेशन सपोर्ट प्रदान करेगी। सेना के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सैटकॉम सेट की पिछली पीढ़ी अब ऑब्सोल्यूट हो चुकी है, जिससे 3488 किलोमीटर लंबी एलएसी पर तैनात सैनिकों के लिए ये कम्युनिकेशन में बाधा बन रही थी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। धोखा देने की आदत श्रीलंका की अब बहुत पुरानी हो चुकी है। ऐसे में एक बार और बड़ा धोखा भारत को श्रीलंका ने दे दिया है। श्रीलंका ने भारत की सारी बातों को दरकिनार करते हुए चाइना की रिसर्च शिप शियान 6 को अपने कोलंबो बंदरगाह पर रुकने की अनुमति दे दी है। अब ये कहा जा रहा है कि ये चीनी जहाज रिसर्च के नाम पर हिंद महासागर में जासूसी करता रहेगा, जो कि अगले 3 महीनों तक वो करता रहेगा। दोस्तों, यहाँ पर एक बात और सामने आई है कि भारत इस साल के अंत में कई मिसाइल टेस्ट करने वाला है, जिसमें कि K5 submarine launch ballistic missile, इसके अलावा Agni5 Mark 2 जिसकी एक बड़ी भी रेंज होगी, यानी कि 7000 किलोमीटर तक की, उसका भी भारत टेस्ट करेगा। तो ऐसे में चाइना का ये जो वेसल है जो कि रिसर्च के नाम पर यहाँ पर पहुंच रहा है वो इन सबको ट्रैक करेगा। ऐसे में दोस्तों भारत को सचेत रहने की जरूरत है और साथ ही साथ भारत को इस तरीके के काउंटर मेजर्स तैयार करने होंगे कि चाइना का ये जो रिसर्च वेसल है वो किसी तरीके की जासूसी ना कर पाए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अधिकारियों ने कहा कि वे अब अपने फ्यूचर वर्टिकल लिफ्ट प्रोग्राम पर विचार कर रहे हैं जो कि प्रोजेक्ट लक्ष्य के तहत बनाया जाएगा। और ये बात तब सामने आई है जब अभी हाल ही में अमेरिका ने भारत के डेलीगेशन को अपने US future vertical lift programme और B twenty one Raider stealth bomber programme में शामिल होने की बात कही है। दरअसल अमेरिकी सेना का जो फ्यूचर वर्टिकल लिफ्ट प्रोग्राम है वो 2030 से वो इस हेलीकॉप्टर को इंडक्ट करने लगेंगे। वहीं कहा यह जा रहा है कि भारत का HAL अपने फ्यूचर लिफ्ट प्रोग्राम को 2040 से इंडक्ट करना शुरू कर देगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। हाल ही में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा भारतीय सेना के लिए 800 लाइट आर्मर्ड मल्टीपर्पज व्हीकल्स की खरीद की मंजूरी मिलने के बाद अब कहा जा रहा है कि इनका जो फाइनल मूल्यांकन और ट्रायल होगा वो जल्द ही किया जाएगा। ऐसे में ऐसे में अशोक लीलैंड ने अपने LAMV आधारित Lockheed Martin high mobility vehicle की पेशकश की है, तो कल्याणी स्ट्रैटेजिक सिस्टम ने अमेरिकन कंपनी AM जनरल के साथ मिलकर LAMV को, जो कि हमवी प्लेटफॉर्म पर आधारित है, उसकी वो पेशकश कर रहा है। इसके अलावा टाटा ने स्वदेशी LAMV जो V shaped hull mounted four by four chassis पर आधारित है उसकी पेशकश की है। और महिंद्रा एक बड़ा प्लेटफॉर्म जो कि ज़्यादा क्षमता वाले इंजन से लैस होगा, जो सेना की सारी आवश्यकताओं को पूरा करता है, उसकी पेशकश करेगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारत की Idea Research and Development Private Limited ने भारतीय सेना के लिए अपने दूत Nano Drone के तीन वेरिएंट्स का अनावरण किया है, जिसमें से एक वेरिएंट ऐसा है जिसमें एक्सप्लोजिव्स को लगाकर इसे कैमिकेज यूएवी में बदला जा सकता है। Doot MK1 का वजन 200 ग्राम है, इसका इंड्योरेंस टाइम 30 मिनट का है और इसकी मैक्सिमम स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा है। साथ ही इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्षमता होगी जिससे कि ये 80 अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई कर सकता है। और यही नहीं, इसे खरीदने के लिए भी कई देश लाइन में लग गए हैं, जिसमें से कंबोडिया भी इस Nano Drone को खरीदना चाहता है और कहा जा रहा है कि इसके लिए उसने बातचीत भी शुरू कर दी है भारत के साथ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय सेना ने 600 Vibhav self neutralising anti tank mines को शामिल किया है, जिसे कि कल्याणी ग्रुप ने तैयार किया है और ये भारतीय सैनिकों को मोबिलिटी किल क्षमता प्रदान करेगा, जो कि दुश्मनों के सभी तरीके के आर्मर्ड व्हीकल्स को खत्म कर सकता है। इसमें मैकेनिकल टाइमर और इलेक्ट्रॉनिक एंटी हैंडलिंग और एंटी लिफ्ट डिवाइस लगी होंगी, जो कि 120 दिनों तक एक्टिव रह सकती हैं और 120 दिनों के बाद ये खुद ही न्यूट्रलाइज हो जाएंगी।
बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। लिथुआनिया की स्टेट बॉर्डर गार्ड सर्विसेज ने भारत की एमकेयू लिमिटेड को सिलेक्ट किया है टैक्टिकल बैलिस्टिक हेलमेट्स की खरीद के लिए, जिसमें कि एमकेयू लिमिटेड ने अपने कवारो अल्ट्रा लाइट वेट हेलमेट का ऑफर किया है। बता दें कि ये हेलमेट्स लिथुआनिया के जो स्टेट बॉर्डर गार्ड्स हैं उन्हें सेफ्टी प्रदान करेगा, वो भी हाई एनिमी थ्रेट्स के खिलाफ। इसमें नाइट विजन और मोनोकुलर साइट और थर्मल वेपन साइट भी लगी है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, एक बड़ा युद्ध एक बार फिर से शुरू हो चुका है अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में, और दोनों देशों की सेनाएं एक बार फिर से एक दूसरे के सामने खड़ी है। नागोर्नो काराबाख अंतर्राष्ट्रीय रूप से अजरबैजान का हिस्सा है, लेकिन आज़ादी के बाद से आर्मेनिया के कब्जे में। इससे पहले दोनों देशों के बीच 2020 में युद्ध हो चुका है और आपको मालूम है कि आर्मेनिया ने 2020 की हार के बाद अपनी सेना को मजबूत किया और भारत से कई हथियारों की खरीद की है, जिसमें Pinaka multi barrel rocket launcher system, स्वदेशी हॉवित्जर टी एस फोर्टी शामिल है। साथ ही भारत एक सौ पचपन एम एम के इस हॉवित्जर और पिनाका रॉकेट सिस्टम की पहली खेप ईरान के बंदर अब्बास बंदरगाह के जरिए आर्मेनिया भेज चुका है। आपको बता दें कि अजरबैजान पहले से ही भारत आर्मेनिया की रक्षा खरीद से घबराया हुआ है। अब पिछले महीने भारत ने आर्मेनिया को हथियारों की आपूर्ति शुरू की, तब से अजरबैजान की बेचैनी साफ तौर पर दिखाई दे रही है। कुछ रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा जा रहा है कि अजरबैजान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने भारतीय राजदूत से मिलकर आर्मेनिया के साथ भारत के बढ़ते सैन्य सहयोग पर चिंता जताई है। हालांकि अजरबैजान की इस चिंता पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने कोई बयान जारी नहीं किया। इसकी भी आधिकारिक पुष्टि नहीं की कि भारत ने आर्मेनिया को हथियारों की सप्लाई शुरू कर दी है या फिर उन्हें देना बाकी। जाने कि यहाँ पर दोस्तों ये लड़ाई अगर बड़े स्तर पर पहुंचती है तब यहाँ पर दोस्तों एक बड़ा भयंकर युद्ध देखने को मिलेगा, क्योंकि आर्मेनिया के पास अब भारतीय हथियार पहुंच चुके हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारतीय नौसेना ने अड़सठ युद्धपोत यानी कि वॉरशिप्स और जहाजों का ऑर्डर दिया है। इनकी कुल कीमत करीबन दो लाख करोड़ रुपए है। भारत का मकसद आने वाले कुछ सालों में अपनी नौसेना की ताकत को बड़ा करना है। नौसेना को एक सौ तिरालीस विमानों और एक सौ तीस हेलीकॉप्टरों के साथ साथ एक सौ बत्तीस युद्धपोतों को खरीदने की इजाजत भी मिल चुकी है। इसके अलावा आठ पीढ़ी के कॉर्वेट, नौ पनडुब्बी, पांच सर्वे जहाज और दो बहुउद्देशीय जहाजों के निर्माण के लिए भी मंजूरी मिल चुकी है, जिन्हें आने वाले सालों में तैयार किया जाएगा। भले ही भारतीय नौसेना को बजट की कमी, डिकमीशनिंग और भारतीय शिपयार्ड की सुस्ती से जूझना पड़ रहा है, मगर दो हज़ार तीस तक भारतीय नौसेना के पास एक सौ पचपन से एक सौ साठ युद्धपोत हो जाएंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये संख्या बहुत अच्छी लग सकती है, लेकिन भारतीय नौसेना का असली मकसद दो हज़ार पैंतीस तक अपने बेड़े में कम से कम एक सौ पचहत्तर युद्धपोतों को शामिल करना है, जिसके जरिए न सिर्फ रणनीतिक बढ़त हासिल की जा सकती है, बल्कि हिंद महासागर क्षेत्र में भारतीय नौसेना की जो पकड़ है वो और मजबूत की जा सकती है। इतना ही नहीं, इस दौरान लड़ाकू विमानों, एयरक्राफ्ट कैरियर, हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन्स की संख्या को बढ़ाने पर भी जोर दिया जाना है, क्योंकि चाइना से लगातार खतरा बढ़ रहा है, इसलिए इस बात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। चाइना तेजी से अपने जहाजों की संख्या बढ़ा रहा है और दुनिया में सबसे बड़ी नौसेना उसी की है। तो फिलहाल ये था अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब या आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।